chicken तो आपने कई बार बनाया भी होगा और खाया भी होगा, पर अगर आप इस तरीके से अपने घर में chicken बनाएंगे ना तो आपके हाथ के सभी दीवाने हो जाएंगे। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Deshi Various Food में। एक बार chicken को तो देख लीजिए कितना लजीज दिख रहा है। chicken बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। इसका हमें बिरिस्ता बनाना है। इसके लिए मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है। ये जो सरसों का तेल है ना, ये घर का सरसों का तेल है, इसलिए इसका कलर थोड़ा डार्क है। जैसे ही तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, तब हमें इसमें पूरा प्याज को डाल देना है और इसको चलाते हुए हमें इसे भूंजना है 10 से 15 मिनट के लिए। बिरिस्ता बनाते समय आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि प्याज में जैसे ही कलर आना स्टार्ट हो जाए ना, उसे आप लगातार चलाते हुए ही फ्राई कीजिएगा, क्योंकि जैसे ही प्याज में कलर आता है ना, वो इतना जल्दी ब्राउन हो जाता है कि पता भी नहीं चलता है। और जैसे ही लाइट ब्राउन हो ना, तो आप इस बिरिस्ता को निकाल दीजिएगा, क्योंकि ये प्लेट में रखने के बाद भी इसका कलर और डार्क होने लगता है। तो यहाँ पर सभी बिरिस्ता अच्छे से बन गया है, तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। अब चलते हैं chicken के मसाला की ओर। तो यहाँ पर प्लेट में मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ के प्याज, 20 लहसुन की कलियाँ, 1 इंच के बराबर अदरक, जीरा, ब्लैक पेपर, हरी मिर्च, बड़ी इलायची और लौंग। इन सभी को मैं एक जार में ले लूँगी और इसको पीसना है। और उसी के साथ मैं जो बिरिस्ता बनाई थी ना, उसमें से भी एक मुट्ठा बिरिस्ता इसमें ले लूँगी पीसने के लिए। यहाँ पर मैं स्पाइसेस में ग्रीन चिली का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो रेड चिली का भी यूज़ कर सकते हैं, पर ग्रीन चिली का यूज़ आप अगर करेंगे ना तो आपके हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो सभी मसालों को डालने के बाद अब मैं ना जो पीसा भूंजा हुआ बिरिस्ता था ना, उसमें से एक मुट्ठी बिरिस्ता निकाल के ले ले रही हूँ और उसी के साथ मैं यहाँ पर थोड़ा सा धनिया पत्ता रख ले रही हूँ। अब हमें इन्हें अच्छे से पीस लेना है। यहाँ पर मैंने chicken को 2-3 पानी अच्छे से वॉश कर लिया है और chicken के थोड़े छोटे-छोटे पीस कराए हैं ताकि जल्दी पक जाए। उसके बाद मैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक और जितना भी बिरिस्ता बचा हुआ था उसे डाल रही हूँ। हल्दी, जो मसाला पीस के रखे थे ना, उसको डाल रही हूँ। 1 टेबल स्पून Kashmiri mirch जो केवल कलर के लिए है, स्पाइसेस के लिए नहीं है। और उसी के साथ मैं यहाँ पर एक नींबू का रस डाल रही हूँ। इस chicken में हमने ना सिर्फ भुने हुए प्याज का यूज़ किया है, कच्चे प्याज का यूज़ नहीं किया है। इस भुने हुए प्याज का टेस्ट chicken में बहुत ही अच्छा आया था। ये ना इस chicken का जान कह सकते हैं। सभी चीज़ को डालने के बाद मैं चम्मच से अच्छे से चलाने की कोशिश कर रही थी, पर ये अच्छे से चला नहीं।
तो मैंने हाथ से ही chicken में मसाला को अच्छे से मिक्स करने लगी। यहाँ पर मैंने हाथ को पहले से ही वॉश कर ली थी अच्छे से। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी आधा घंटा के लिए। आप चाहें तो इसे तुरंत भी बना सकते हैं या फिर एक या डेढ़ घंटे भी इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ सकते हैं। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। यहाँ पर वही तेल है जिसमें मैंने बिरिस्ता तला था, तो उसी तेल में मैं अब सभी खड़े मसाले का फ़ोरन डाल रही हूँ, जैसे तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, लौंग, छोटी इलायची, दालचीनी, सूखी मिर्च, ब्लैक पेपर और जीरा। ये सब जैसे ही अच्छे से चटक जाएगा ना, तब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारा chicken, जिसमें हमने मसाला लगाकर रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था। सभी chicken को डालकर अब मैं ना गैस का जो फ्लेम है उसको लो रखूँगी और इसको अच्छे से चला लूँगी। चलाने के बाद मैं इसको ढक दूँगी ताकि ये अच्छे से पक जाए। 10 से 15 मिनट के बाद आप देखेंगे ना, जो chicken है ना, में chicken में ना बहुत ही अच्छे से पानी छोड़ दिया होगा। तब अब मैं इसमें ऐड करूँगी हमारा बारीक कट किया हुआ धनिया पत्ता। यहाँ पर अधिकांश मैं उस धनिया पत्ता को कट करती हूँ जिसका डंठल होता है ना, जिसे हम फेंक देते हैं, उसे मैं बहुत ही बारीक कट कर लेती हूँ और इसको मैं मसाला भूनते समय डाल देती हूँ। इस तरीके से आप भी अपने घर में धनिया पत्ता डालिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। फिर से मैंने ढक्कन लगा दिया था 10 से 15 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट के बाद आप एक बार देखिए, जो मसाला है ना, कम से कम 50% से अबव भुंजा चुका है। तो अब मैं इसको फिर से ढक दूंगी ताकि ये बहुत ही अच्छे से भुंजा जाए। 10 मिनट के बाद जो मसाला है वो भी फिर से बहुत ही अच्छे से भुंजा गया है। आप देख सकते हैं कलर बहुत ही प्यारा आया है और यहाँ पर हमने बहुत ही ज़्यादा तेल का यूज़ भी नहीं किया है, तो भी आप देख सकते हैं जो तेल है ना बहुत ही अच्छे से सेपरेट हो चुका है। अगर आपको सूखा chicken पसंद है ना तो आप इस तरीके से भी chicken को सर्व कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पर थोड़ा सा लटपट बनाऊँगी, इसलिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ पानी। यहाँ पर मैं डेढ़ गिलास के करीब पानी ऐड कर रही हूँ और उसको अच्छे से चलाने के बाद मैं आपको ग्रेवी दिखा दे रही हूँ, जो ना कि बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। तो अब मैं यहाँ पर तीन से चार हरी मिर्ची को बीच से कट करके डाल दे रही हूँ और इसको ढक्कन लगा दे रही हूँ ताकि इसमें एक उबाल आ जाए। पाँच से छः मिनट के बाद जो chicken में ना बहुत ही अच्छे से उबाल आ गया था, तो अब मैं क्या करूँ ना, गैस को कर दे रही हूँ बंद, क्योंकि हमारा जो chicken है ना वो बन के तैयार हो गया है। और अब मैं यहाँ पर गार्निश कर दे रही हूँ धनिया पत्ता से और ढक्कन लगा के छोड़ दूँगी थोड़ा सा पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि जो ग्रेवी है ना वो और ज़्यादा थिक हो जाए। पाँच से छः मिनट के बाद जो हमारा chicken है ना वो सर्व करने के लिए एकदम तैयार हो गया है। तो अगर आपको भी ये chicken की रेसिपी अच्छी लगी ना तो आप अपने घर में ज़रूर बना के बनाइएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। मिलती हूँ नेक्स्ट।